प्यारे बच्चों, आज हम हिंदी वन का पार्ट टू देखेंगे, जो कि है सोच समझ कर कार्य करना। मतलब हम कोई भी काम करें, हमें पहले उस पर थोड़ा सा विचार करना चाहिए, थोड़ा उस काम के बारे में सोचना चाहिए कि वो काम कैसे करना है, उसमें कोई गलती हुई तो हम क्या कर सकते हैं, कि हम काम ही ऐसे करें कि वो एकदम ठीक तरह से हो, कि गलती की कोई गुंजाइश ही ना रहे। आदमी को हर काम सोच समझकर करना चाहिए। जो आदमी सोच समझकर कार्य करता है वह सदा सुखी रहता है, क्योंकि उस इंसान ने पहले से ही समझ लिया होता है कि ये काम अब आपको जैसे होमवर्क दिया जाता है, स्कूल से आपको पीडीएफ सेंड किए जाते हैं। अगर जो बच्चा पीडीएफ रेगुलर कर रहा है, जिस दिन पीडीएफ मिला उस दिन ही उसने काम कर लिया, ये सोचते हुए कि आगे जाके उसको एक साथ बर्डन नहीं पड़ेगा, एक साथ उसे ज़्यादा काम नहीं करना पड़ेगा, वो बच्चे का काम टाइम से कंप्लीट होता है और राइटिंग भी उसकी अच्छी आती है। वहीं कई बच्चे ऐसे होते हैं, जैसे मैम ने बोला है मंडे को आपकी स्कूल में कॉपी सबमिट होंगी, और कई बच्चे सैटरडे नाइट को या संडे नाइट को या संडे को मॉर्निंग में होमवर्क लेके बैठते हैं। और वो कितने सारे चैप्टर्स हो जाते हैं, एट टू टेन चैप्टर्स आपके हो जाते हैं। फिर वो सिर्फ राइटिंग वर्क रहता है, आपके हैंड्स में पेन होने लग जाता है, आईज़ में पेन होने लग जाता है, लिखते लिखते आपको इतना लिखना पड़ता है तो आपकी राइटिंग भी बिगड़ जाती है, क्योंकि आपने सोच समझ के अपना काम नहीं करा स्टार्ट किया था पहले, आपने उसको बाद के लिए छोड़ दिया कि देख लेंगे जब आएगा, जब सबमिशन आएगा हम तब देख लेंगे, तो आपका काम कितना बिगड़ गया, आपका कभी कभार कॉपीज़ में काम भी पूरा नहीं हो पाता। इसलिए हमेशा सोच समझ के काम करना चाहिए। जब भी कोई काम आपको दिया जाए या आपको कुछ काम करना है तो पहले उसके बारे में प्रॉपर आपके पास इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए कि आपको क्या काम करना है, कैसे करना है, कब वो काम कंप्लीट हो जाना चाहिए। जो बिना सोचे समझे कार्य करता है वह दुख झेलता है, और जो काम बिना सोचे समझे करते हैं उनको बाद में प्रॉब्लम आती है। अभी हम जो पाठ पढ़ने जा रहे हैं उससे हमें यही शिक्षा मिलती है। अब जो ये चैप्टर आपका स्टार्ट होने जा रहा है उसमें यही बताया है कि हमेशा कोई भी काम करो तो सोच समझ के करो, ताकि आपको बाद में प्रॉब्लम झेलनी ना पड़े।
किसी वन में एक शेर रहता था। वह बूढ़ा हो गया था, इसलिए उसमें शिकार करने की शक्ति नहीं रही थी। एक जंगल में एक लॉयन रहता था, शेर रहता था। वो बहुत बूढ़ा हो गया था, उसकी बहुत ज़्यादा एज हो गई थी। तो उसमें इतनी एनर्जी नहीं थी कि वो दूसरे एनिमल्स का शिकार सक, कर सके, उनको पकड़ सके। तो वो क्या करता था, जो इजीली अवेलेबल एनिमल होते थे, जैसे डियर का बेबी हो गया, काफ हो गया, काउ का बेबी हो गया, तो वो उनका शिकार करता था जो ज़्यादा भाग नहीं सकते। उससे कभी भोजन मिल जाता था, कभी नहीं मिलता था। तो क्योंकि उसको वीक शिकार चाहिए होता था, उसको कमज़ोर शिकार चाहिए होता था जो ज़्यादा भाग दौड़ ना कराए, इसलिए कभी कभार शेर को खाना मिल जाता था, कोई शिकारी मिल जाता था। कभी कभार शेर को कोई शिकारी नहीं मिलता था जिसका वो शिकार कर सके। इससे वह काफ़ी कमज़ोर हो गया था। अब शेर को खाना नहीं मिलता था तो वो बहुत वीक हो गया था, उसमें बिल्कुल एनर्जी नहीं थी। एक बार शाम तक भटकने पर भी उसे कोई शिकार नहीं मिला। वह भूख से बेचैन और निराश होकर अपने घर लौट रहा था। एक बारी क्या हुआ कि शेर को कोई शिकार नहीं मिला। शाम हो गई, इवनिंग का टाइम हो गया और शेर ने मॉर्निंग से कुछ नहीं खाया था। उसको बहुत ज़ोर से भूख लग रही थी। फिर वो बहुत सैड हो गया, बहुत उदास हो गया और वो अपने घर जा रहा था भूखे पेट। रास्ते में उसे एक गुफा मिली। रास्ते में उसको क्या दिखा? एक डेन गुफा दिखी। गुफा देखकर शेर ने सोचा कि इसमें कोई ना कोई प्राणी तो जरूर रहता होगा। अब शेर को गुफा दिखी, अब ये घर बना हुआ है तो इसमें कोई ना कोई तो रहता होगा। शेर ने ये सोचा, मैं आज इसी में छुपकर बैठ जाता हूँ, जब इसमें रहने वाला प्राणी आएगा तो मैं उसे अपना भोजन बना लूंगा। शेर ने क्या सोचा कि ये गुफा है, इसमें कोई ना कोई तो रहता होगा, मैं क्या करता हूँ इस गुफा में छुप जाता हूँ, जब इसका इसमें रहने वाला जो आएगा कोई भी एनिमल तो क्या करूँगा, तो मैं उस पर झपट्टा मार के उसको खा जाऊंगा।
यह सोचकर शेर गुफा के भीतर घुस गया और अपने शिकार की राह देखने लगा। फिर शेर क्या करा? शेर ने वो डेन में, वो गुफा में जाके बैठ गया और देखने लगा कि कब इस गुफा में रहने वाला एनिमल आए और मैं उसका शिकार करूँ। उस गुफा में एक गीदड़ रहता था। जब शाम के समय वो अपने निवास में लौटा तो उसे अपनी गुफा के सामने शेर के पैर के निशान दिखाई दिए। उसमें कौन रहता था? उसमें गीदड़ रहता था। जब शाम को गीदड़ अपनी गुफा में लौटा तो उसने क्या देखा कि गुफा के बाहर शेर के पैरों के निशान हैं। ठीक है, गीदड़ कितना ऑब्जर्व करता था कि उसको बाहर, वो एकदम से गुफा में नहीं घुस गया। उसने देखा कि बाहर शेर के पैरों के निशान हैं। उसने अधिक ध्यान से देखा तो पता चला कि शेर के पैर के भीतर घुसने के निशान तो वहाँ हैं, परंतु बाहर निकलने के निशान नहीं हैं। जब उसने और ध्यान से देखा तो उसने देखा कि शेर के अंदर जाने के तो निशान हैं, कि शेर अंदर तो गया है, बट शेर बाहर निकलने के नहीं आया है, शेर के बाहर निकलने के निशान नहीं हैं। शेर के पैरों के जो निशान थे वो अंदर जाने के तो थे, बट बाहर आने के निशान नहीं थे। गीदड़ समझ गया कि उसकी गुफा में आज जरूर ही कोई शेर छिपा बैठा है। फिर गीदड़ ने कितना दिमाग लगाया, कितना उसने सोचा और उसको समझ आ गया कि जरूर अंदर कोई ना कोई शेर बैठा है। अपने संदेह की जांच करने के लिए वह जोर से बोला, अरे गुफा, क्या मैं अंदर आ जाऊं? अब गीदड़ को कंफर्मेशन चाहिए थी कि अंदर कोई शेर बैठा भी है या नहीं, या सिर्फ गीदड़ ऐसे ही दिमाग लगा रहा है, कोई टेंशन की बात नहीं है, वो आराम से अंदर जा सकता है। ऐसा गीदड़ सोच रहा था कि क्या मैं अंदर जाऊं। तो उसके दिमाग में क्या आया कि वो गुफा से बात करे, ठीक है, गुफा से पूछे कि क्या मैं अंदर आ सकता हूँ। तो गीदड़ ने ऐसे ही ये जानने के लिए कि गुफा में कोई है या नहीं, गीदड़ ने जोर से आवाज दी, अरे गुफा, क्या मैं अंदर आ सकता हूँ? वो गुफा से बोल रहे हैं कि मैं अंदर आ सकता हूँ। गुफा ने कोई उत्तर नहीं दिया। गीदड़ थोड़ी देर तक उत्तर की इंतजार में चुप रहा। अब जो वो गुफा थी उसने कोई आंसर नहीं करा। डेन को कभी बोलते हुए देखा है क्या आपने, या किसी ट्री को, या किसी और आपका जो हाउस है जहां आप रहते हैं, वो कभी आपसे बात करता है क्या?
नहीं ना? सिमिलरली गुफा ने भी जवाब नहीं दिया। फिर बोला, अरे गुफा, रोज तू मुझे प्यार से बुलाती है, आज क्या बात हो गई? आज तुझे क्या हो गया जो बोलती ही नहीं है? तो गीदड़ अपनी गुफा से कहता है कि अरे गुफा, तू रोज तो मुझे बहुत प्यार से बुलाती है कि आ जाओ गीदड़, अंदर आ जाओ, आज क्या हो गया? आज तो तू मुझसे बात ही नहीं कर रही, तू एकदम शांत बैठी है, ऐसा क्यों? देखो, यदि तुम मुझे अब नहीं बुलाओगी तो मैं दूसरी गुफा में चल जाऊंगा। फिर गीदड़ अपनी गुफा से कहता है कि अच्छा ठीक है, तुमने मुझसे बात नहीं करनी ना, ओके, अगर अब तुम्हें तुम मुझे आवाज नहीं दोगी, मुझे बुलाओगी नहीं, तो मैं किसी और गुफा में चल जाऊंगा, तुमसे नाराज होके मैं अंदर ही नहीं आऊंगा। शेर ने सोचा कि शायद यह गुफा अपने अंदर रहने वाले इस गीदड़ को रोज बुलाती है, लेकिन आज मेरे डर से चुप है। अब जो शेर अंदर बैठा था उसने क्या दिमाग लगाया, वो क्या सोच बैठा कि ये जो गुफा है ना जिसमें गीदड़ रहता है, वो रोज गीदड़ को घर में अंदर आने के लिए इनवाइट करती है कि आओ गीदड़ अंदर आओ। और शेर को लगा कि आज मैं इसमें बैठा हूं इसलिए मेरे डर से गुफा कुछ बोल नहीं रही है। चलो आज मैं ही इसे बुला लेता हूं, यह सोचकर शेर ने दहाड़ मारी। अब शेर ने क्या बोला कि गुफा तो बुला नहीं रही तो मैं ही इसको बुला लेता हूं। तो गीदड़ को लगेगा कि गुफा बुला रही है। तो उसकी डरावनी आवाज को सुनकर जंगल के सभी जीव कांप उठे। अब शेर की आवाज है तो वो बूढ़ा भी हो जाता है तो भी बहुत तेज और क्लियर रहती है। जैसे ही शेर ने गीदड़ को आवाज मारी अंदर आने के लिए, तो उसकी आवाज इतनी तेजी से गूंजी गुफा में कि वो बाहर जंगल तक भी बहुत ही तेज लाउडली आई और जितने भी जंगल के एनिमल्स थे ना वो सब डर गए कि आज ये शेर को क्या हो गया, इतनी तेज से कैसे आवाज लगा रहा है। गीदड़ ने अपने मन में सोचा कि वन में रहते हुए मुझे बुढ़ापा आ गया, परंतु मैंने कभी गुफा को बोलते हुए नहीं सुना। अब गीदड़ ये दिमाग लगाया कि यार मैं तो इतने टाइम से यहाँ पे रह रहा हूँ, मैं जब छोटा सा बेबी था मैं तब से रह रहा हूँ और अब तो मैं बुढ़ा हो गया हूँ, आज तक मैंने किसी गुफा को बात करते हुए तो नहीं सुना कि वो किसी उसके अंदर रहने वाले किसी एनिमल से वो बात करती है, तो आज ये क्या हो रहा है। मुझे अपनी जान बचाने के लिए यहाँ से भाग जाना चाहिए। उसने वैसा ही किया। अब गीदड़ को आवाज़ आई तो गीदड़ को कंफर्मेशन मिल गई कि अंदर लॉयन बैठा है, वो श्योर था। क्यों? क्योंकि जो गुफा थी वो तो बोलती नहीं है। अब उसके अंदर लॉयन बैठा था तभी तो गुफा में से आवाज़ आ रही थी। तो गीदड़ ने क्या सोचा कि अब मुझे अपनी जान बचानी चाहिए और मुझे यहाँ से फटाफट निकल जाना चाहिए, वरना लॉयन बाहर आके मुझ पर अटैक कर सकता है। और गीदड़ ने वैसा ही किया, वो वहाँ से चला गया। यदि गीदड़ बिना सोच विचारे गुफा में चला जाता तो वह शेर का शिकार बन जाता। अगर गीदड़ इतना दिमाग नहीं लग, लगाता, वो अपनी ही धुन में रहता, अपनी ही मस्ती में रहता और वो नोटिस ही नहीं करता कि शेर के पैर के निशान अंदर जाने के तो हैं गुफा में, बट गुफा से बाहर आने के नहीं हैं। ठीक है, इतना वो नोटिस नहीं करता गीदड़। फिर वो ये ना सोचता कि मैं अपनी गुफा से बात करके देखता हूँ, अगर अंदर से आवाज़ आएगी तो कंफर्म हो जाएगा कि अंदर शेर है। अगर वो इतना दिमाग नहीं लगाता और फटाफट गुफा में घुस जाता बिना कुछ सोचे समझे, तो शेर उसको खा जाता। पर वो बच गया, उसने दिमाग लगाया, उसने सोचा समझा, उसने सिचुएशन को बहुत ही अच्छे से हैंडल करा। हमें भी सोच विचार कर ही काम करना चाहिए और उसी तरह, उसी गीदड़ की तरह हमें भी एक क्विक डिसीजन नहीं लेना चाहिए, फटाफट से कुछ भी प्लान नहीं कर लेना चाहिए। हमें पूरा अच्छे से बैठ के सोचना चाहिए कि क्या सही है हमारे लिए, क्या गलत है, उसके बाद ही हमें डिसीजन लेना चाहिए। संकट से पहले ही उपाय कर लेने वाला सुखी रहता है। कि अगर प्रॉब्लम आने वाली है, ठीक है, आपको पता है कि आपको पीडीएफ मिल गए हैं, अगर आपने टाइम पे काम नहीं किया तो स्कूल में सबमिशन नहीं हो पाएगा नोटबुक्स का, ये प्रॉब्लम आने वाली है। तो आप क्या करते हैं, आप फटाफट से पीडीएफ करने लग जाते हैं। जिस दिन दिन पीडीएफ आता है आप उसी दिन अपनी नोटबुक्स में अच्छी अच्छी हैंडराइटिंग में पीडीएफ करने लग जाते हैं, आप उसको सॉल्व करने लग जाते हैं, उसको राइट करने लग जाते हैं। सिमिलरली वैसे ही अगर आप प्रॉब्लम के आने से पहले उसका सॉल्यूशन ढूंढ लें कि पीडीएफ टाइम से कर लेते हैं, जब कॉपीज आएगी, हमारी कॉपीज तो बनी हुई होगी, हम सबमिट कर देंगे आराम से, तो आपको दिक्कत नहीं आएगी, है ना। वरना कितनी बड़ी प्रॉब्लम हो जाती है अगर मैम बोले कि मंडे को कॉपी सबमिट करनी है और सैटरडे तक आपका काम ही नहीं है, फिर आपको पूरा संडे फंडे की जगह आपका वर्किंग डे हो जाएगा, आपको कॉपी में वो पीडीएफ नोट करना रहेगा। तो कोई भी प्रॉब्लम आपको लग रहा है कि बाद में कोई प्रॉब्लम आने वाली है, उसका सॉल्यूशन पहले ही निकाल के रखें और उसको सॉल्व करके रखें कि वो प्रॉब्लम आए ही ना।